हेलो बच्चों, सो आज मैं टीचर के साथ हूं रामेश्वर सर, जो कि केमिस्ट्री पढ़ाने वाले हैं। जैसे कि मैंने पिछले वीडियो में बताया था टीम के बारे में, कॉम science की टीम के बारे में, जिसमें केमिस्ट्री पढ़ाने वाले रामेश्वर सर, जो कि 13 ईयर ऑफ एक्सपीरियंस है और बहुत ही जबरदस्त केमिस्ट्री पढ़ाते हैं। तो आज आपको वो बताने वाले हैं बेसिकली रिड्यूस सिलेबस के बारे में, जो केमिस्ट्री का रिड्यूस सिलेबस है उसके बारे में डिटेल चीजें बताने वाले हैं। तो आगे का वीडियो वो कंटिन्यू करेंगे, जो कि रिड्यूस सिलेबस के बारे में आपको पूरा डिटेल बता देंगे कि केमिस्ट्री में कौन सा सिलेबस क्या है, रिड्यूस हुआ है, कितना क्या हुआ है, everything he will explain you, सारी चीजें एक्सप्लेन करेंगे वो। तो आगे का वीडियो वो कंटिन्यू करेंगे जो सिलेबस के बारे में डिटेल आपको बताएंगे। सर।
यस हेलो स्टूडेंट, जैसे देखिए आपका लगातार 2 से 3 साल से सिलेबस हमेशा रिड्यूस्ड होता आया है। इस बार भी सीबीएसई ने कुछ चैप्टर्स को रिड्यूस किए हैं। तो अभी कौन सा चैप्टर रिड्यूस किया गया है और कौन से चैप्टर कंटिन्यू किए गए हैं, थोड़ा सा हम लोग उसको डिस्कस करने जा रहे हैं। फर्स्ट चैप्टर देखिए, जैसे कि हर साल हम लोगों को चैप्टर नंबर फर्स्ट देखना रहता था, सब बेसिक कॉन्सेप्ट ऑफ केमिस्ट्री, इस ईयर भी हम लोग ये चैप्टर पहले डिस्कस करने वाले हैं। तो इस चैप्टर के लिए नंबर ऑफ पीरियड्स 12 दिए गए हैं और 7 मार्क्स का आपका ये चैप्टर है। पहले आपके नंबर ऑफ पीरियड्स जो 12 ये दिए गए हैं ये 8 हुआ करते थे। तो बेसिक कॉन्सेप्ट ऑफ केमिस्ट्री को हम लोग को ज़्यादा टाइम देना है, इसलिए ये चैप्टर के नंबर ऑफ पीरियड्स को इंक्रीज कर दिया गया। सेकंड चैप्टर देखिए, स्ट्रक्चर ऑफ एटम है। स्ट्रक्चर ऑफ एटम सेम है, वही चैप्टर है, कोई भी टॉपिक इससे रिड्यूस नहीं किया गया है, सब कुछ वही टॉपिक रहेगा जो कंटिन्यू हमेशा से आता आया है। नेक्स्ट है आपका classification of elements and periodic properties. हाँ तो स्टूडेंट ध्यान ये देना है हम लोगों को, लास्ट class 10th में लास्ट ईयर ये चैप्टर आपका रिड्यूस्ड था। क्लास 11th में हमको ये चैप्टर मिला है और 8 पीरियड्स के हैं, 6 मार्क्स का आपका ये चैप्टर है। लेकिन इस चैप्टर में आप जो फर्स्ट टाइम फिर से पढ़ रहे हो, क्योंकि आपको 10th में ये चैप्टर नहीं मिला है, तो हमको सबसे ज्यादा फोकस इस चैप्टर को करना है। इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री का बिल्कुल बेस यहां से आपका स्टार्ट होता है। उसके बाद आप देखिए केमिकल बॉन्डिंग है, केमिकल थर्मोडायनेमिक्स है और इक्विलिब्रियम। तो यहां तक ये जितने चैप्टर आपके 6 हैं ये वॉल्यूम फर्स्ट की बुक में आपको मिलते हैं। हाँ, जिसके पास पुरानी बुक होगी वो ध्यान देंगे कि इसके बीच में एक चैप्टर है जिसका नाम है स्टेट्स ऑफ मैटर। वो चैप्टर अब सीबीएसई में इस रिड्यूस्ड टॉपिक में आ गया है, जिसको इस ईयर केवल और केवल हम लोग क्लासेस में ही डिस्कस करेंगे। अगर आप A.S.Tutorials के साथ ज्वाइन किए हो तो आपको वो भी चैप्टर हम लोग हॉलीडेज में और इनके साथ जो आपका कॉलेज के सिलेबस का लेक्चर चलता रहेगा। उसके साथ हम रिड्यूस टॉपिक का जो स्टेट्स ऑफ मैटर हमारा नहीं दिया है सिलेबस में, उसको भी कंटिन्यू करेंगे, क्योंकि आप जानते हैं कि कोई भी एंट्रेंस आपका होगा, चाहे सीईटी का हो रहा हो या कोई भी बोर्ड का हो, उन सब में neet में, आईआईटी में, हर जगह आपके सभी टॉपिक आते हैं। उसके बाद देखिए इक्विलिब्रियम के बाद आपका सेकंड बुक आता है जो वॉल्यूम सेकंड के नाम से केमिस्ट्री आता है क्लास 11th में। उसका फर्स्ट चैप्टर आपका रहता है रिडॉक्स रिएक्शन, जो कि पहले जैसे हुआ करता था अभी भी वही है। नेक्स्ट चैप्टर आपका है ऑर्गेनिक केमिस्ट्री, जिसको हम जीओसी बोलते हैं, जिसमें ऑर्गेनिक केमिस्ट्री जो 14 पीरियड्स दिए हैं और 11 मार्क्स का आपका चैप्टर क्लास 11th के लिए बताया गया है। इसको थोड़ा सा 11 के बजाय इसको 14 कर दिया गया, मतलब 2 to 3 periods हमको पहले से ये इंक्रीज करके दिए हैं। लेकिन आप अगर ध्यान दीजिए, इसके पहले के 3 चैप्टर रिड्यूस्ड किए गए हैं। फर्स्ट आपका एस ब्लॉक है, सेकंड आपका पी ब्लॉक है और एक आपका हाइड्रोजन। ये 3 चैप्टर पूरी तरह से सीबीएसई ने रिड्यूस कर दिया है इस सेशन के लिए, और ये तीनों चैप्टर केवल और केवल क्लासेस में ही आपको बताया जा सकते हैं, जिसके लिए आप कोई भी एंट्रेंस ज्वाइन करना चाहते हैं जो भी। अब लास्ट चैप्टर देखिए हाइड्रोकार्बन है, और इसके बाद आपका एक चैप्टर और है एनवायरमेंटल केमिस्ट्री, वो भी चैप्टर सीबीएसई ने रिड्यूस कर दिया है। तो ओवरऑल अगर आप ध्यान दीजिए तो लास्ट का एक चैप्टर, बीच के 3 चैप्टर, यहां से 4 चैप्टर ये हो गए, एक चैप्टर फर्स्ट बुक का, ठीक है, 5 चैप्टर्स आपको टोटली रिड्यूस कर दिए गए हैं बाय सीबीएसई। और जो आप अगर कॉलेज में केवल डायरेक्टली क्लासेस करते हैं तो उसको आप कंटिन्यू नहीं कर पाएंगे, जो केवल और केवल आपको क्लासेस के ही थ्रू मिलेंगे। और A.S.Tutorials आपको पूरे के पूरे चैप्टर्स का with PDF notes, test module paper and classes, वो सब कुछ आपको प्रोवाइड करेगा। Thank you.